हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल Tanwar Education में। आज इस वीडियो में हम class 6 की बुक honeysuckle का lesson no. 8 A game of Chance discuss करेंगे। तो आइए कहानी स्टार्ट करते हैं। बिफोर यू रीड, पढ़ने से पहले, have you ever won anything in a lucky dip और other such game of chance? क्या आपने कभी भाग्यशाली डुबकी अथवा किसी अन्य ऐसे भाग्य के खेल में कोई चीज़ जीती है? Do you like such games? क्या आपको इस प्रकार के खेल पसंद हैं? A game of chance. Every year on the occasion of Eid, प्रत्येक वर्ष ईद के अवसर पर, there was a fair in our village, हमारे गांव में एक मेला लगता था। Eid was celebrated only one day, Eid तो केवल एक दिन मनाई जाती थी। But the fair lasted many days, लेकिन यह मेला कई दिनों तक लगा रहता था। Tradesman from far and wide came there with all kinds of goods, दूर दूर से व्यापारी वहाँ सभी प्रकार का सामान बेचने के लिए आते थे। टू सेल, बेचने के लिए। You could buy anything from a small pin to a big buffalo, आप वहाँ पर छोटी सी पिन से लेकर के एक बड़ी भैंस तक कोई भी वस्तु खरीद सकते थे। Uncle took me to the fair, चाचा मुझे मेले में ले गए। भैया who worked for us at home, भैया जो हमारे घर काम करता था, केम विद अस, वे भी हमारे साथ गया। There was a big crowd at the fair, मेले में बहुत भीड़ थी। Uncle was leading us through the crowd when he met a few of his friends, चाचा हमें भीड़ में से ले जा रहे थे, उस समय उनके कुछ दोस्तों से मिले। They wanted him to spend some time with them, वे उनके साथ कुछ समय बिताना चाहते थे। Uncle asked me whether I would like to look around the fair with भैया टिल ही कम बैक। चाचा ने मुझसे पूछा कि क्या मैं भैया के साथ उनके आने तक मेले की सैर करना चाहूँगा। I was happy to do that, मैं ऐसा करके खुश था। Uncle warned me neither to buy anything nor to go too far out while he was away. चाचा ने मुझे चेतावनी दी कि उनकी गैरहाजिरी में न तो वह कोई वस्तु खरीदेगा और न ही मेले में दूर जाएगा। I promised that I would wait for him, मैंने उनसे वादा किया कि मैं उनके लौटने तक इंतजार करूंगा।
भैया and I went from shop to shop. भैया और मैं एक दुकान से दूसरी दुकान तक जाते रहे। There were many things I would have to like to buy. वहाँ पर बहुत सी वस्तुएं थीं जिन्हें मैं खरीदना चाहता था। But I want I waited for uncle to return. लेकिन मैंने चाचा के लौटने का इंतज़ार किया। Then we came to what was called the lucky shop. तब हम उस दुकान पर पहुँचे जिसे लकी शॉप कहा जाता था। The shopkeeper was neither young nor old. और दुकानदार न तो बहुत ही बूढ़ा था और न ही बहुत जवान था। He was a middle aged man. वह एक अधेड़ उम्र का आदमी था या कह सकते हैं वह प्रौढ़ था। He seemed neither too smart nor too lazy. वह न तो बहुत ही चुस्त था और न ही बहुत सुस्त नजर आता था। He wanted everybody to try their luck. वह चाहता था कि हर कोई आदमी अपनी किस्मत किस्मत आजमाए। There were discs on the table with numbers from one to ten facing down. मेज पर गोल तस्तरियां या प्लेट जैसी थी जिन पर नीचे की तरफ एक से लेकर दस तक के अंक लिखे हुए थे। All you had to do was to pay fifty paise. आपको करना क्या था? सिर्फ पचास पैसे का भुगतान करना था। Pick up any six disc, और उनमें से कोई भी छः प्लेट या डिस्क आपको लेनी थी। Add up the numbers on the disc, और उन डिस्क पर लिखे हुए नंबर को आपको ऐड करना था। एंड फाइंड द टोटल, और उनका टोटल इकट्ठा करना था, टोटल कितना बनता है। The article marked with that number was yours, और उन, उस नंबर वाली चीज़ आपको मिल जाती। An old man paid fifty paise and selected six dishes. एक बुजुर्ग आदमी ने पचास पैसे देकर के उनमें से छः प्लेटों का चुनाव किया। He added up the number on them and found the total was fifteen. उसके अंकों को जोड़ा गया तो उनका योग पंद्रह बनता था। He was given the article marked fifteen, और उन्हें पंद्रह अंक वाली वस्तु प्राप्त कर ली। क्या था? Which was a beautiful clock, जो कि बहुत ही सुंदर घड़ी थी। But the old man did not want a clock, परंतु वह बूढ़ा आदमी घड़ी नहीं लेना चाहता था। The shopkeeper obliged him by giving it back for fifteen rupees, और दुकानदार ने पंद्रह रुपये में घड़ी खरीद कर उनको ऑब्लाइज किया, उनका अनुग्रहित किया, मान सम्मान रखा। The old man went away very pleased, और बूढ़ा आदमी खुश होकर वहां से चला गया।
Then a boy little older than I, तब एक लड़का जो मुझसे थोड़ा सा बड़ा था, ट्राइड हिज लक, उसने भी अपनी किस्मत को आजमाया। He got a comb worth 25 paise, उसे 25 पैसे वाला एक कंघा मिला। The shopkeeper looked neither happy nor sad, वह दुकानदार न तो खुश था और न ही उदास दिखाई देता था। He bought the comb from the boy for 25 paise, उसने लड़के से 25 पैसे में कंघा खरीद लिया। The boy tried his luck again, उस लड़के ने अपने भाग्य को दोबारा आजमाने की कोशिश की। He now got a fountain pen worth 3 rupees, अब उसे 3 रुपये की कीमत वाला एक पेन मिला। He tried a third time, उसने तीसरी बार प्रयास किया। And got a wrist watch worth 25 rupees, और अब की बार उसे एक 25 रुपये वाली एक सुंदर कलाई घड़ी मिली। When he tried again he got a table lamp worth more than 10 rupees, फिर उसने प्रयास किया, अब की बार उसे 10 रुपये वाला एक टेबल लैंप मिला। The boy was happy and went away with a smile and a good deal of cash. लड़का बहुत खुश था और वह मुस्कुराता हुआ काफ़ी धनराशि इकट्ठा करके वहाँ से चला गया। I wanted to try my luck too, मैं भी अब अपनी किस्मत आजमाना चाहता था। I looked at भैया, मैंने भैया की ओर देखा। He encouraged me, उन्होंने भी मेरा उत्साह बढ़ाया। I paid 50 paise and took 6 dishes, मैंने 50 पैसे दे करके 6 प्लेटों को या तस्तरियों को खरीद लिया। My luck was not too good, मेरी किस्मत इतनी अच्छी नहीं थी। I got 2 pencils, मुझे केवल 2 पेंसिलें प्राप्त हुई। The shopkeeper bought them from me for 25 paise, और दुकानदार ने उन्हें मुझसे 25 पैसे में वापस खरीद लिया। I tried again, मैंने दोबारा कोशिश की। This time I got a bottle of ink, इस बार मुझे स्याही की एक बोतल मिली। आल्सो ऑफ लिटिल वैल्यू, इसकी भी कीमत बहुत ही कम थी। The shopkeeper bought that too for 25 paise, दुकानदार ने उसे भी मुझसे 25 पैसे में वापस ले लिया। I took a chance for the third time, मैंने तीसरी बार प्रयास किया। Still luck was not with me, अब की बार भी भाग्य मेरे साथ नहीं था। I had hope of winning a big prize and continue to try my luck again and again. मुझे बड़ा इनाम जीतने की उम्मीद थी और बार बार अपनी किस्मत को मैंने आजमाना जारी रखा। पेइंग 50 पैसे ईच टाइम, मैं प्रत्येक बार 50 पैसे दे करके। But every time I got trifle, लेकिन प्रत्येक बार मुझे बहुत ही कम कीमत वाली वस्तुएँ मिलती रही। At last I was left with only 25 paise, और अंत में मेरे पास केवल 25 पैसे बचे थे। Again the shopkeeper showed his kindness, दुकानदार ने एक बार फिर से अपनी दयालुता मेरे प्रति दिखाई। He said, उसने कहा, I could either play, उसने कहा कि मैं भी खेल सकता हूँ।
Once more with twenty five paise, उन पच्चीस पैसे के साथ मैं एक बार फिर खेल सकता हूँ। और settle the account and there, और मैंने वहाँ पैसे रख दिए और खेलना शुरू कर दिया। I played again, मैं फिर से खेला। And the last twenty five paise also disappeared, और मेरे आखिर में बचे हुए पच्चीस पैसे भी मुझसे गायब हो गए, मेरे पास से चले गए। People were looking at me, लोग मुझे देख रहे थे। Some were laughing at my bad luck, कुछ मेरी बुरी किस्मत पर हंस रहे थे। But none showed any sympathy, लेकिन किसी ने मेरे प्रति कोई सहानुभूति नहीं दिखाई। भैया and I went to the place where uncle had left us and waited for him to return. भैया और मैं उसी स्थान पर आ गए जहाँ पर चाचा हमें छोड़कर गए थे और हमारे वापसी का इंतजार कर रहे थे। प्रेजेंटली ही केम, उसी समय वे आ गए। He looked at me and said, उसने, उन्होंने मेरी तरफ देखा और कहा, रशीद you look upset, तुम उदास दिखाई दे रहे हो। What is the matter, क्या बात है। I did not say anything, मैंने उन्हें कुछ भी नहीं कहा। भैया told him what had happened, लेकिन भैया ने बता दिया कि क्या क्या घटना घटी है। Uncle was neither angry nor sad, uncle को ना तो क्रोध आया और न ही वो उदास हुए। He smiled and patted me, वे मुस्कुराए और मुझे पैटेड यानी मुझे थपथपाया। I took sorry he took me to a shop and brought me, वे मुझे दुकान पर ले गए एंड ब्रॉट मी ए, और मेरे लिए खरीदा क्या, ए ब्यूटीफुल अम्ब्रेला, एक सुंदर सा छाता, बिस्किट्स, स्वीट मिठाइयाँ and some other little gifts, और दूसरे छोटे मोटे उपहार मेरे लिए खरीदे। Then we return home, और फिर हम वापस घर आ गए। बैक होम, घर वापसी। Uncle told me that the lucky shop man had made a fool of me. घर वापसी आकर मेरे चाचा ने बताया कि लकी शॉप वाले आदमी ने मुझे मूर्ख बना दिया है। नो अंकल, नहीं चाचा, I said, मैंने कहा, it was just my bad luck, ये तो सिर्फ मेरी एक बुरी किस्मत थी, बुरा भाग्य था। नो माई बॉय, नहीं मेरे बच्चे, सेड अंकल, अंकल ने कहा, it was neither good luck nor bad luck, यह कोई भी बुरी या अच्छी किस्मत या भाग्य वाली बात नहीं है। बट अंकल, I said, लेकिन चाचा मैंने कहा, I saw an old man getting clock and a boy getting two or three costly things, परंतु मैंने बूढ़े आदमी को एक घड़ी और एक लड़के को दो या तीन कीमती चीज़ें प्राप्त करते हुए देखा था।
You don't know child, बच्चे तुम नहीं जानते, अंकल सेड, अंकल ने कहा कि बच्चे तुम नहीं जानते। They were all friends of the shopkeeper, वे सभी के सभी उस दुकानदार के दोस्त थे। They were playing tricks to tempt you to try your luck, वे सभी तुम्हारे साथ चालाकी कर रहे थे और तुम्हें अपना भाग्य आजमाने के लिए लालच देना कर रहे थे। They wanted your money and they got it, वे तुम्हारा पैसा लेना चाहते थे और उन्होंने ले लिया। Now forget about it, और अब इस सब चीज़ के बारे में तुम भूल जाओ। And don't tell anybody of your bad luck और your foolishness, और अब किसी को भी अपनी बुरी किस्मत या मूर्खता के बारे में मत बताना। यहाँ पे कहानी समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई होगी। यदि कहानी अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, जय भारत।